Hi guys, welcome to Bigg Boss 18 promo breakdown. आज के एपिसोड के लिए चार प्रोमोज चल रहे हैं, तो प्रोमो का ब्रेकडाउन बनता है। So let's get straight into it. यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये रात का जो सिचुएशन था जहाँ पे चाहत को तंग करा गया था, वहाँ पे रजत ने ठान लिया है कि हम अभी अविनाश को सबक सिखाएंगे। और एक और लाइव फीड के फुटेज में ये भी दिखने में आया है कि रजत ने बोला है कि हमें अविनाश के ग्रुप को तोड़ना होगा। तो अभी ये जो भी हम देख रहे हैं ये आ, रजत के प्लानिंग के अकॉर्डिंग भी तो चल रहा है, चाहत के लिए लड़ रहे हैं या फिर ये खुद के लिए लड़ रहे हैं क्योंकि इनको अविनाश के ग्रुप को तोड़ना है। Let's get into the next promo. तो ये प्रोमो में आप देख सकते हैं करण और अविनाश की बात हो रही है, जहां पे करण उसको पूछ रहा है कि आपको अपने काम से क्या प्रॉब्लम था, रात को क्या आप काम कर रहे थे, क्या आप लोग को डिस्टर्ब कर रहे थे। अविनाश वहां पे उनकी बात से हाँ में हाँ नहीं मिला रहा है। तो वहां पे करण साफ-साफ कहता है चाहत ने तुम्हारे ऊपर पानी तो डाला था, उसने ये माना भी था, पर तुम तो अपनी बात से मुकर रहे हो, तो क्या तुम्हें कुछ सीखने की जरूरत है, तुम छोटे हो, तुम मैं तुम्हारा पापा हूँ, वो वाला पूरा सीन फिर से कहीं ना कहीं होता है। पर यहाँ पे कहीं ना कहीं करण सही तरीके से अविनाश को सबक सिखाते हैं। What do you guys think? क्या ये सबक सिखाना है? क्या यहाँ पे करण ट्रायम्फेंट है या फिर अविनाश डिफायंट है? Let me know in the comments. चलो let's get to the next promo, क्योंकि जैसे मैंने बोला है बहुत सारे प्रोमोज हैं। इस प्रोमो में हम देख सकते हैं कि करण और विवियन की बात होती है और ये बात जो होती है ये फिर से कहीं ना कहीं करण ने विवियन की फैमिली की बात की कि वो घर पे बैठ के आपको देख रहे होंगे, वो उनको फील कैसे हो रहा होगा। और विवियन को ये बार-बार उसकी फैमिली को घर में लेके आना उसको अच्छा नहीं लग रहा है। तो कौन यहाँ पे सही है, विवियन या करण? करण जो बार-बार किसी की फैमिली के ऊपर जिक्र कर रहा है, क्या उसको करना चाहिए? खास करके जब उसकी खुद की फैमिली की स्थिति इतनी स्टेबल नहीं है। अगर कोई भी करण की फैमिली के बारे में अब बोलना शुरू कर देगा, क्या उसे अच्छा लगेगा? तो इसमें आप किसकी साइड पे हो, विवियन या Karan? Let's get on with the next promo. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये नॉमिनेशंस की प्रक्रिया के बारे में है, जहां पे बिग बॉस कह रहे हैं कि इलेक्ट्रिक शॉक जिसको सबसे ज्यादा मिलेगा वो नॉमिनेटेड हो जाएंगे। पर अब मुझे ये समझ में नहीं आया है कि क्या जब कोई नॉमिनेशंस के लिए अंदर जाता है तो बाहर उनके पट्टे में बिजली आती है, तो क्या इसका मतलब है कि जो अंदर जाएगा नॉमिनेशन के लिए, बाहर जिसको इलेक्ट्रिक शॉक मिलेगा उसको तो पता चल ही जाएगा ना कि किसने मुझे नॉमिनेट किया है? तो यहाँ पे ये देखना है कि जब श्रुतिका सरप्राइजिंगली शिल्पा को नॉमिनेट करती है, क्या शिल्पा को समझ में आ जाएगा कि श्रुतिका फरार हो चुकी है और तुम्हारे अंगूठे के नीचे अब वो नहीं है। तो गाइज ये थे हमारे चार प्रोमोज हमारे नेक्स्ट एपिसोड के लिए। आई होप कि आपको अच्छा लगा होगा इसका ब्रेकडाउन, तो प्लीज लाइक करना और ज़रूर सब्सक्राइब करना और रात को हमें डेली बिग बॉस के एपिसोड के बाद में ज्वाइन करना हमारे डेली रिव्यू के लिए। आप भी ज्वाइन कर सकते हैं हमारे रिव्यू में, आपको सिंपली आना है वहां पे, चैट में बोलना है कि मुझे भी रिव्यू देना है, कैमरा ऑन करना है और लाइट अपने फेस के ऊपर रखनी है एंड फिर अपने पॉइंट ऑफ व्यू भी आप रख सकते हैं मेरे साथ। So guys, thank you so much for watching. Please do like and subscribe. Take care of yourself. See you later in the review.